परिचय। बच्चों, आज हम लोग सारणिक को जानेंगे। सर्वप्रथम मुझे बताओ कि क्या हम एकल मान द्वारा आव्यूह या मैट्रिक्स को प्रदर्शित कर सकते हैं? हाँ सर। कैसे? क्या किसी को नहीं पता? ठीक है, मैं तुम्हें बताता हूँ। सारणिक की सहायता से एकल मान द्वारा आव्यूह या मैट्रिक्स को प्रदर्शित कर सकते हैं। तो आओ अपने इस अध्याय में हम सारणिक के बारे में विस्तार से चर्चा करें। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। एक आव्यूह का सारणिक निकालना। सारणिक के गुण धर्मों का उपयोग करते हुए उसे हल करना। सारणिक का उपयोग करते हुए त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना। आव्यूह का व्युत्क्रम निकालना। सारणिक और आव्यूह का उपयोग करके समीकरण निकाय को हल करना। सारणिक। यदि हम एक संख्या या फलन का प्रत्येक वर्ग आव्यूह के साथ संबंध कराते हैं, तब उस अवयव को आव्यूह का सारणिक कहते हैं। एक आव्यूह जो कि वर्ग नहीं है, सारणिक नहीं होता। माना कि a बराबर ए आई जे एक n कोटि का वर्ग आव्यूह है। तब a के सारणिक को निम्न प्रकार से निरूपित किया जाता है। माना कि a बराबर पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति P, Q, द्वितीय पंक्ति R S है। तब A का सारणिक को इस प्रकार लिखा जा सकता है। एक कोटि के आव्यूह का सारणिक। माना कि A बराबर ए ग्यारह कोटि एक का एक वर्ग आव्यूह है। अवयव ए ग्यारह को ए के सारणिक के मान के रूप में परिभाषित किया जाता है। ए का सारणिक बराबर ए ग्यारह। उदाहरणार्थ, यदि ए बराबर माइनस पांच है, तब ए का सारणिक बराबर माइनस पांच। द्वितीय कोटि के एक आव्यूह का सारणिक। माना कि ए बराबर पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति ए बी, द्वितीय पंक्ति सी टी। सारणिक को इस प्रकार प्राप्त किया जाता है। नीले का मतलब धनात्मक प्लस ए डी, लाल का मतलब ऋणात्मक माइनस बी सी। अतः ए का सारणिक बराबर ए गुणा डी माइनस बी गुणा सी। तीन क्रॉस तीन कोटि के एक आव्यूह का सारणिक।
माना कि ए बराबर पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति ए ग्यारह, ए बारह, ए तेरह। द्वितीय पंक्ति ए इक्कीस, ए बाईस, ए तेईस। तृतीय पंक्ति ए इकतीस, ए बत्तीस, ए तैंतीस। प्रथम पंक्ति का उपयोग करके कोटि तीन के सारणिक का विस्तार निम्न प्रकार से किया जा सकता है। ए ग्यारह ए ग्यारह प्लस ए बारह ए बारह प्लस ए तेरह ए तेरह, जहाँ ए ग्यारह बराबर निम्नलिखित है। ए बारह बराबर निम्नलिखित है और ए तेरह बराबर निम्नलिखित है। हल करने के पश्चात हमें प्राप्त होता है। ए का सारणिक बराबर ए ग्यारह गुणा ए बाईस गुणा ए तैतीस माइनस ए तेईस गुणा ए बत्तीस माइनस ए बारह गुणा ए इक्कीस गुणा ए तैतीस माइनस ए तेईस गुणा ए इकतीस प्लस ए तेरह गुणा ए इक्कीस गुणा ए बत्तीस माइनस ए बाईस गुणा ए इकतीस। द्वितीय पंक्ति एवं तृतीय पंक्ति का विस्तार करके भी हम वही परिणाम प्राप्त करते हैं। उदाहरण, आव्यूह ए बराबर पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति दो पाँच, द्वितीय पंक्ति एक माइनस तीन का सारणिक ज्ञात कीजिए। हल, आव्यूह ए बराबर पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति ए बी, द्वितीय पंक्ति सी डी के लिए ए का सारणिक बराबर A D minus B C. दिए गए प्रश्न में आव्यूह ए बराबर पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति दो पाँच, द्वितीय पंक्ति एक माइनस तीन। अतः ए बराबर दो, बी बराबर पाँच, सी बराबर एक, डी बराबर माइनस तीन। अतः ए का सारणिक बराबर दो गुणा माइनस तीन माइनस पाँच गुणा एक बराबर माइनस छह माइनस पाँच बराबर माइनस ग्यारह। आव्यूह ए बराबर पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति तीन शून्य माइनस एक, द्वितीय पंक्ति दो माइनस पाँच चार, तृतीय पंक्ति माइनस तीन एक तीन का सारणिक ज्ञात कीजिए। हल।
आव्यूह ए बराबर पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति ए ग्यारह, ए बारह, ए तेरह। द्वितीय पंक्ति ए इक्कीस, ए बाईस, ए तेईस। तृतीय पंक्ति ए इकतीस, ए बत्तीस, ए तैंतीस के लिए। ए का सारणिक बराबर ए ग्यारह गुणा ए बाईस गुणा ए तैंतीस माइनस ए तेईस गुणा ए बत्तीस माइनस ए बारह गुणा ए इक्कीस गुणा ए तैंतीस माइनस ए तेईस गुणा ए इकतीस प्लस ए तेरह गुणा ए इक्कीस गुणा ए बत्तीस माइनस ए बाईस गुणा ए इकतीस। दिए गए प्रश्न में आव्यूह ए बराबर पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति तीन शून्य माइनस एक, द्वितीय पंक्ति दो माइनस पाँच चार, तृतीय पंक्ति माइनस तीन एक तीन। अतः ए का सारणिक बराबर तीन गुणा माइनस पाँच गुणा तीन माइनस चार गुणा एक माइनस शून्य गुणा दो गुणा तीन माइनस चार गुणा माइनस तीन प्लस माइनस एक गुणा दो गुणा एक माइनस माइनस पाँच गुणा माइनस तीन बराबर तीन गुणा माइनस पंद्रह माइनस चार माइनस शून्य गुणा छह प्लस बारह प्लस माइनस एक गुणा दो माइनस पंद्रह बराबर तीन गुणा माइनस उन्नीस माइनस शून्य गुणा अट्ठारह प्लस माइनस एक गुणा माइनस तेरह बराबर माइनस सत्तावन प्लस शून्य प्लस तेरह बराबर माइनस चवालीस। सारणिकों के गुणधर्म। गुणधर्म एक। सारणिक का मान अपरिवर्तित रहता है यदि उसकी पंक्तियों और स्तंभों को परस्पर परिवर्तित कर दिया जाए। गुणधर्म दो। यदि एक सारणी की कोई दो पंक्तियों या स्तंभों को परस्पर परिवर्तित कर दिया जाए, तब सारणिक का चिन्ह परिवर्तित होता है। गुणधर्म तीन। यदि एक सारणी की कोई दो पंक्तियाँ अथवा स्तंभ समान हैं, तब सारणिक का मान शून्य होता है। गुणधर्म चार। यदि एक सारणी की किसी एक पंक्ति अथवा स्तंभ के सभी अवयव का गुणा एक अचर राशि के से किया जाता है, तब उस सारणिक का गुणा के से हो जाता है।
गुणधर्म पाँच। यदि एक सारणिक की किसी पंक्ति अथवा स्तंभ के कुछ या सभी अवयव दो या अधिक पदों के योगफल के रूप में व्यक्त हों, तब उस सारणिक को दो या अधिक सारणिकों के योगफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। गुणधर्म छह। यदि एक सारणिक की किसी पंक्ति या स्तंभ के प्रत्येक अवयव में दूसरी पंक्ति या स्तंभ के संगत अवयवों के समान गुणजों को जोड़ दिया जाता है तो सारणिक का मान वही रहता है। उदाहरण, सारणिक के गुण धर्मों का उपयोग करते हुए निम्न का मूल्यांकन कीजिए। हल, हमें निम्नलिखित ज्ञात है। प्रथम स्तंभ से सात को उभयनिष्ठ लेने पर स्तंभ एक तथा दो समान हैं। अतः सारणिक का मान शून्य है। बराबर सात गुणा शून्य बराबर शून्य। निम्नलिखित सारणिक का मान ज्ञात कीजिए। हल, माना कि डेल्टा निम्नलिखित के बराबर है। संक्रिया आर एक अप्रोचेस टू are एक प्लस are दो प्लस are तीन का उपयोग करके हमें प्राप्त होता है। प्रथम पंक्ति के सभी अवयव शून्य हो जाते हैं, इसलिए सारणिक का मान शून्य है। त्रिभुज का क्षेत्रफल। त्रिभुज ABC का क्षेत्रफल, जिसके शीर्ष बिंदु A, x एक वाई एक, बी, एक्स दो वाई दो, सी, एक्स तीन वाई तीन है। एक बटा दो, एक्स एक गुणा वाई दो माइनस वाई तीन प्लस एक्स दो गुणा वाई तीन माइनस वाई एक प्लस एक्स तीन गुणा वाई एक माइनस वाई दो हैं। इसे निम्न प्रकार से एक सारणिक के रूप में लिखा जा सकता है। स्मरणीय तथ्य। क्षेत्रफल हमेशा एक धनात्मक राशि होती है, इसलिए क्षेत्रफल के लिए हम हमेशा सारणिक के निरपेक्ष मानों को लेते हैं। बिंदु ए, बी तथा सी समरेखीय हैं। यदि त्रिभुज ABC का क्षेत्रफल शून्य हो।
उदाहरण, सारणिक का उपयोग करके उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, जिसके शीर्ष बिंदु माइनस तीन, पाँच, तीन, माइनस छह और सात, दो हैं। हल, शीर्ष बिंदु माइनस तीन, पाँच, तीन, माइनस छह और सात, दो वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल निम्न सारणिक द्वारा दिया जाता है। अतः इसकी गणना करके हल करने पर हमें छियालीस प्राप्त होता है। वांछनीय त्रिभुज का क्षेत्रफल छियालीस वर्ग इकाई है। उपसारणिक और सहखंड। सारणिक का उपसारणिक वो सारणिक है जो उसी पंक्ति और उसी स्तंभ में सभी अवयवों को हटाने के बाद बच जाता है। उदाहरणार्थ, निम्नलिखित सारणिक में ए एक का उपसारणिक ये है। सहखंड। एक अवयव के सहखंड संगत उपसारणिक हैं, जिनका माइनस एक की घात m plus N से गुणा किया जाता है, जहाँ m और n पंक्तियों और स्तंभों की संख्या है, जिनमें अवयव निहित होते हैं। उपरोक्त सारणिक में अवयवों ए एक, ए दो, ए तीन, बी एक, बी दो, बी तीन इत्यादि, जिन्हें कैपिटल ए एक, कैपिटल ए दो, कैपिटल ए तीन, कैपिटल बी एक, कैपिटल बी दो, कैपिटल बी तीन इत्यादि के रूप में प्रदर्शित किया जाता है, के सहखंड के एकांतर रूप से संगत उपसारणिक हैं, जिनका प्लस एक तथा माइनस एक से गुणा किया जाता है। उदाहरण, निम्न में अवयव के सभी उपसारणिक और सहखंड ज्ञात कीजिए। हल, माना कि ए ग्यारह बराबर चार, ए बारह बराबर तीन, ए तेरह बराबर एक, ए इक्कीस बराबर एक, ए बाईस बराबर तीन, ए तेईस बराबर दो, ए इकतीस बराबर दो, ए बत्तीस बराबर एक, ए तैतीस बराबर पाँच। कैपिटल एम ग्यारह बराबर ए ग्यारह का उपसारणिक बराबर है निम्न के, जो बराबर है पंद्रह घटा दो, जो कि बराबर है तेरह के। कैपिटल एम बारह बराबर ए बारह का उपसारणिक बराबर है निम्न के, जो बराबर है पाँच घटा चार, जो कि बराबर है एक के।
कैपिटल एम तेरह बराबर ए तेरह का उपसारणिक बराबर है निम्न के, जो बराबर है एक घटा छह, जो कि बराबर है माइनस पाँच के। कैपिटल एम इक्कीस बराबर ए इक्कीस का उपसारणिक बराबर है निम्न के, जो बराबर है पंद्रह घटा एक के, जो कि बराबर है चौदह के। कैपिटल एम बाईस बराबर ए बाईस का उपसारणिक बराबर है निम्न के, जो बराबर है बीस घटा दो, जो कि बराबर है अट्ठारह के। कैपिटल एम तेईस बराबर ए तेईस का उपसारणिक बराबर है निम्न के, जो बराबर है चार घटा छह, जो कि बराबर है घटा दो के। कैपिटल एम इकतीस बराबर ए इकतीस का उपसारणिक बराबर है निम्न के, जो बराबर है छह घटा तीन, जो कि बराबर है तीन के। कैपिटल एम बत्तीस बराबर ए बत्तीस का उपसारणिक बराबर है निम्न के, जो बराबर है आठ घटा एक, जो कि बराबर है सात के। कैपिटल एम तैंतीस बराबर ए तैंतीस का उपसारणिक बराबर है निम्न के, जो बराबर है बारह घटा तीन, जो कि बराबर है नौ के। सहखंड निम्नलिखित है। आव्यूह का सहखंडज और व्युत्क्रम। माना कि कैपिटल ए बराबर ए आई जे एक वर्ग आव्यूह है। कैपिटल ए के सहखंडज को आव्यूह कैपिटल ए आई जे के परिवर्त के रूप में परिभाषित किया जाता है, जहाँ सारणिक कैपिटल ए में कैपिटल ए आई जे अवयव ए आई जे का सहखंड है। इसे कैपिटल ए के सहखंडज के रूप में निरूपित किया जाता है। इस प्रकार कैपिटल ए का सहखंडज बराबर कैपिटल ए आई जे के सहखंडों के आव्यूह का परिवर्त है। अव्युत्क्रमणीय आव्यूह। माना कि कैपिटल ए एक वर्ग आव्यूह है। आव्यूह ए अव्युत्क्रमणीय आव्यूह कहलाता है। यदि ए का सारणिक बराबर शून्य है, यदि ए का सारणिक शून्य के बराबर नहीं है, तब आव्यूह को व्युत्क्रमणीय कहा जाता है।
उदाहरण ए का सहखंडज ज्ञात कीजिए, जहाँ ए बराबर पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति एक दो, द्वितीय पंक्ति तीन चार है। हल, दिया गया आव्यूह निम्न है। आव्यूह ए के सहखंड हैं। ए ग्यारह बराबर चार, ए बारह बराबर माइनस तीन, ए इक्कीस बराबर माइनस दो, ए बाईस बराबर एक। अतएव ए के सहखंडज बराबर पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति चार माइनस दो, द्वितीय पंक्ति माइनस तीन एक है। एक आव्यूह का सहखंडज और व्युत्क्रम। प्रमेय एक। यदि कैपिटल ए कोई वर्ग आव्यूह है, तब कैपिटल ए गुणा कैपिटल ए का सहखंडज बराबर कैपिटल ए का सहखंडज गुणा कैपिटल ए बराबर कैपिटल ए सारणिक गुणा आई, जहाँ आई तत्समक आव्यूह है। प्रमेय दो। यदि ए और बी समान कोटि के व्युत्क्रमणीय आव्यूह हैं, तब ए बी तथा बी ए भी समान कोटि के व्युत्क्रमणीय आव्यूह होंगे। प्रमेय तीन। आव्यूहों के गुणन का सारणिक उनके संबंधित सारणिकों के गुणन के बराबर होता है, अर्थात कैपिटल ए बी का सारणिक बराबर कैपिटल ए का सारणिक गुणा बी का सारणिक, जहाँ कैपिटल ए और कैपिटल बी समान कोटि के दो वर्ग आव्यूह हैं। प्रमेय चार। एक वर्ग आव्यूह ए के व्युत्क्रम का अस्तित्व है। यदि और केवल यदि ए एक व्युत्क्रमणीय आव्यूह हो। ए का व्युत्क्रम बराबर एक बटा ए का सारणिक गुणा ए का सहखंडज। उदाहरण, ए बराबर पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति दो पाँच, द्वितीय पंक्ति माइनस तीन, एक का व्युत्क्रम ज्ञात कीजिए। हल, दिया गया आव्यूह निम्न है। कैपिटल ए का सारणिक बराबर दो माइनस पाँच गुणा माइनस तीन बराबर सत्रह, जो कि शून्य के बराबर नहीं है।
अतः कैपिटल ए का व्युत्क्रम अस्तित्व में है। आव्यूह के सहखंड हैं। कैपिटल ए ग्यारह बराबर एक, कैपिटल ए बारह बराबर माइनस माइनस तीन, कैपिटल ए इक्कीस बराबर माइनस पाँच, कैपिटल ए बाईस बराबर दो। अतएव कैपिटल ए का सहखंडज बराबर पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति एक माइनस पाँच, द्वितीय पंक्ति तीन, दो तथा कैपिटल ए का व्युत्क्रम बराबर एक बटा सत्रह गुणा आव्यूह पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति एक माइनस पाँच, द्वितीय पंक्ति तीन दो है। सारणिकों और आव्यूहों के अनुप्रयोग। संगत निकाय। निकाय संगत कहलाता है यदि इसके हलों का अस्तित्व होता है। असंगत निकाय। निकाय असंगत कहलाता है यदि इसके किसी भी हलों का अस्तित्व नहीं होता है। संगतता का मापदंड। एक दिए गए निकाय के लिए कैपिटल ए एक्स बराबर कैपिटल बी। कैपिटल एक्स बराबर रैखिक समीकरण का कैपिटल ए व्युत्क्रम गुणा कैपिटल बी, जहाँ कैपिटल ए एक वर्ग आव्यूह है। संगतता और असंगतता के लिए हमारे पास निम्नलिखित मापदंड हैं। एक, यदि सारणिक ए शून्य के बराबर नहीं है, तब निकाय संगत है तथा इसका हल अद्वितीय है। दो, यदि सारणिक ए बराबर शून्य है एवं ए गुणा बी का सहखंडज बराबर शून्य है, तब निकाय संगत है तथा इसके अनंत हल हैं। तीन, यदि सारणिक ए बराबर शून्य है एवं ए गुणा बी का सहखंडज शून्य के बराबर नहीं है, तब निकाय संगत है तथा इसका कोई हल नहीं है। उदाहरण, निकाय समीकरण को हल करने के लिए आव्यूह विधि का उपयोग कीजिए। X plus दो वाई बराबर चार, दो एक्स प्लस पाँच वाई बराबर नौ। हल दिया है x plus दो वाई बराबर चार, दो एक्स प्लस पाँच वाई बराबर नौ।
निकाय समीकरण को कैपिटल ए एक्स बराबर कैपिटल बी के रूप में लिखा जा सकता है, जहाँ कैपिटल ए बराबर पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति एक, दो, द्वितीय पंक्ति दो, पाँच। कैपिटल एक्स बराबर पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति एक्स, द्वितीय पंक्ति वाई। कैपिटल बी बराबर पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति चार, द्वितीय पंक्ति नौ। कैपिटल ए का सारणिक बराबर पाँच, माइनस चार बराबर एक, शून्य के बराबर नहीं है। इस प्रकार कैपिटल ए व्युत्क्रमणीय है एवं इसलिए इसका प्रतिलोम अस्तित्व में है। पंक्ति अनुसार आव्यूह कैपिटल ए का सहखंडज है। प्रथम पंक्ति पाँच माइनस दो, द्वितीय पंक्ति माइनस दो, एक। कैपिटल ए का व्युत्क्रम बराबर एक गुणा आव्यूह कैपिटल ए पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति पाँच माइनस दो, द्वितीय पंक्ति माइनस दो, एक। हमें ज्ञात है कि ए एक्स बराबर है बी के। एक्स बराबर है कैपिटल ए का व्युत्क्रम गुणा बी के। कैपिटल एक्स का मान रखने पर कैपिटल ए का व्युत्क्रम तथा कैपिटल बी आव्यूह एक्स पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति एक्स, द्वितीय पंक्ति वाई बराबर आव्यूह कैपिटल ए पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति पाँच माइनस दो, द्वितीय पंक्ति माइनस दो, एक गुणा आव्यूह बी पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति चार, द्वितीय पंक्ति नौ बराबर आव्यूह पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति दो, द्वितीय पंक्ति एक। इस प्रकार x बराबर दो, y बराबर एक है। क्या आप जानते हैं? जापानी गणितज्ञ टकाकाजू सेकिकोवा ने सारणिक और उसके प्रसार को विकसित किया। लाप्लास ने सारणिकों के प्रसार करने की व्यापक विधि दी। सारांश, आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। यदि हम एक संख्या या फलन का प्रत्येक वर्ग आव्यूह के साथ संबंध कराते हैं, तब उस अवयव को आव्यूह का सारणिक कहते हैं।
सारणिक के गुणधर्म निम्नलिखित हैं। सारणिक का मान अपरिवर्तित रहता है यदि इसकी पंक्तियाँ और स्तंभ परस्पर परिवर्तित हों। यदि हम सारणी की कोई दो पंक्तियों अथवा स्तंभों को परस्पर बदल दें तो सारणिक का चिन्ह बदल जाता है। यदि सारणी की कोई दो पंक्तियाँ अथवा स्तंभ समान हैं तो सारणिक का मान शून्य होता है। यदि हम एक सारणी की किसी एक पंक्ति अथवा स्तंभ के सभी अवयवों को एक अचर के से गुणा कर दें तो सारणिक का मान के गुना हो जाता है। यदि एक सारणी की एक पंक्ति अथवा स्तंभ के कुछ या सभी अवयव दो या अधिक अवयवों के योगफल के रूप में व्यक्त किए जा सकते हों तो उस सारणिक को दो या अधिक सारणिकों के योगफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। यदि एक सारणी की किसी पंक्ति या स्तंभ के प्रत्येक अवयव में दूसरी पंक्ति या स्तंभ के संगत अवयवों के समान गुणजों को जोड़ दिया जाता है तो सारणिक का मान अपरिवर्तित रहता है। सारणिक के रूप में त्रिभुज का क्षेत्रफल इस प्रकार है। सारणिक का उपसारणिक वो सारणिक है जो उसी पंक्ति और उसी स्तंभ में सभी अवयवों को हटाने के पश्चात बच जाता है। एक अवयव का सहखंड एक संगत उपसारणिक और माइनस एक की घात m plus N का गुणन होता है, जहाँ m और n पंक्ति और स्तंभ हैं, जिसमें अवयव निहित हैं। सहखंडज कैपिटल ए को आव्यूह कैपिटल ए आई जे के परिवर्त के रूप में परिभाषित किया जाता है, जहाँ कैपिटल ए आई जे सारणिक कैपिटल ए में अवयव ए आई जे का सहखंड है। एक वर्ग आव्यूह कैपिटल ए व्युत्क्रमणीय होता है, यदि और केवल यदि कैपिटल ए व्युत्क्रमणीय आव्यूह हो। कैपिटल ए व्युत्क्रम बराबर एक बटे कैपिटल ए का सारणिक गुणा कैपिटल ए का सहखंडज। यदि सारणिक कैपिटल ए शून्य के बराबर नहीं है, तब निकाय संगत है एवं इसका एक अद्वितीय हल है।
यदि सारणिक कैपिटल ए बराबर शून्य है और सहखंडज कैपिटल ए कैपिटल बी बराबर शून्य है, तब निकाय संगत है एवं इसके कई अनंत हल हैं। यदि सारणिक कैपिटल ए बराबर शून्य है और सहखंडज कैपिटल ए कैपिटल बी शून्य के बराबर नहीं है, तब निकाय असंगत है एवं इसका कोई हल नहीं है।